हर्याना के नुह में हुई हिंसा का आरोपी बिट्टू बजरंगी मंगलवार शाम गिरफतार कल लिया गया पुलिस ने उसे फरीदबा से गिरफतार किया है बिट्टू बजरंगी की ग्रफतारी की जितनी चर्चा हो रही है उसे ज्यादा चर्चा उसे ग्रफतार करने के तरीके की हो रही है बिट्टू बजरंगी को काफी समय से पुलिस घून रही थी मंगलवार को वहां मिला तो लेकिन उसकी ग्रफतारी बिल्कुल भी सामानने नहीं की पुलिस ने उसे पकड़ने के लिए काफी भाग दौड की बिट्टू बजरंगी की ग्रफतारी का एक वीडियो भी सामने आया है इसमें देखा जा सकता है कि पुलिस ने उसे बिल्कुल फूमे इस्टाइल में ग्रफतार किया CCTV पुटेज में देखा जा सकता है कि फरीदाबाद में जैसे ही नूग की CIA की टीम सादा वर्दी में हत्यारों से लैस तीन गाडियों के काफिले के साथ बिट्टू के घर पहुंची तो तीम को देखकर बिट्टू बजरंगी भागने लगा विडियो में साफ दिखा जा सकता है कि कैसे एक के बाद एक पुलिस कर्मी बिट्टू के पीछे भाग रहे हैं और भारी भरकम शरीर वाला बिट्टू पुलिस के चंगुल से भागता हुआ दिखाई दे रहा है आपको बता दें कि बिट्टू बजरंगी और 15-20 अन्य लोगों के खिलाफ थाना सदर नूम में अवैज हतियार अधिमियम वह आईपीसी की धारा 148, 149, 322, 354, 186, 395, 307, 506 के तहट मुकदमा दर्ज किया गया था जानकारी के मुताबिक बिट्टू बजरंगी वह अन्य 25 लोगों ने नूम में एक महिला पुलिस अधिकारी के सामने तलवार आधी हत्यारों से प्रदर्शन कर नारेवाजी की थी पुलिस ने उसे समझाया भी लेकिन आरोप है कि उग्र होकर उसने सरकारी काम में बाधा डाली पुलिस के पास उसकी जितनी भी वीडियों है उसके आधार पर बिट्टू बजरंगी के साथियों की पहचान कर चिन्हित किया जा रहा है पता दें कि हर्याना के नू में हिंदू संगटनों की ओर से हर साल ब्रिजमंडल यात्रा निकाली जाती है इस बार भी हर साल की तरह 31 जुलाई को ब्रिजमंडल यात्रा निकालने का एलांग किया गया था प्रशासन से इसकी इजाज़त भी ली गई थी लेकिन ब्रिजमंडल यात्रा के दौरान इस पर पठ्रावव गोली बारी हो गई देखते ही देखते यह दो समुदायों की हिंसा में बदल गई महौल इतना गर्मा गया कि सेक्णो कारों को आग लगा दी गई नू से शुरू हुआ विवाद कई जिलों तक पहुँद गया था और परिस्तितियां गंभीर हो गई थी विवाद गुरुगराम सही कई जिलों में सुरक्षा बलों को मोर्चा समालना पड़ा था कई दिनों तक जिलों में इंटरनेट भी बंद रहा और ट्रेफिक डाइवर्जन करना पड़ा नू मामले में अभी तक हुई कारेवाई की बात करें तो इस मामले में अभी तक 160 FIR दर्ज की जा चुकी है नहीं 360 से ज़ादा लोग ग्रफतार किये जा चुके हैं हज्याडा सरकार ने अवैज संपत्यों को ध्वस्त करने की भी कारेवाई इस घटना के बाद शुरू की थी इसमें करीब 753 से जादा घर, मकान, होटल आदी गिराय जा चुके हैं 37 जगहों पे कुल 57.5 एकर जमीन खाली कराई जा चुकी है इस दौरान सरकार की ओर-ओर से बेशक 57 एकर से अधिक छेतर में अवैज अतित्रमन हताने का दावा किया जा रहा है लेकिन हाई कोर्ट में इस मामले में संग्यान लेते हुए बुल्डोजर की करवाई पर रोक लगा दिती इस मामले में हाई कोर्ट की और से सरकार को नोटिस जारी करके जवाब भी मांगा गया था तमाम कारवायों के बीच अब बिट्टू बजरंगी की गरफतारी इस मामले की अभी तक की सबसे बड़ी गरफतारी मानी जा रहे हैं इस वीडियो में फिलाल इतना ही जल्दी नया वीडियो लेकर आपके सामने से राएंगे हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगाए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और हाँ जाने से पहले सबसे जरूरी बात हमारे चैनल नियूद नैशन को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें इसी के साथ स्क्रीन पर दिख रहा बेल आइकन प्रेस कर दें जिसने हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहें मिलते हैं नेक्स वीडियो में बने रहें नियूद नेशन के साथ